हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका weRtech YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे udyog aadhar kya hota hai, इसके क्या बेनिफिट होते हैं, किन लोगों को यह बनवाना चाहिए, किन को नहीं बनवाना चाहिए। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट जानकारी लेंगे और साथ ही साथ इसमें हम ये भी बताएंगे कि आप कैसे बनाएंगे और पूरा प्रोसेस बताएंगे बनने से लेकर डाउनलोड होने तक का। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए, उद्योग आधार जो होता है ना, ये उद्योग आधार जो छोटे बिजनेस वाले लोग होते हैं उनके लिए यह होता है, या गवर्नमेंट ने अभी MSME जो बोलते हैं उन लोगों के लिए लॉन्च किया गया है, क्योंकि बड़े बिजनेस वाले जो लोग होते हैं वो लोग तो अपना जीएसटी बनवा के अपनी फर्म का registration करा लेते हैं, परंतु जो छोटे बिजनेस वाले लोग होते हैं उनको या उद्योग आधार बनवाना चाहिए। उद्योग आधार से जो बेनिफिट होते हैं, जिसके लिए आपको लोन लेना होता है या कहीं पर भी आपको अपना बिजनेस शो करना होता है, तो उसके लिए आपको सारे डॉक्यूमेंट नहीं लेके जाने पड़ते हैं। आप सिर्फ उद्योग आधार ले जाएंगे और अपने बिजनेस का जो भी डिटेल आप वहाँ पर शो करा सकते हैं। कहीं पर भी आपको अपने बिजनेस को ज्वाइन कराना है तो वहाँ पर आपको उद्योग आधार ही लेके जाना होता है, उसके बाद आपको कुछ भी नहीं लेके जाना होता। जैसे हमारा उद-, आधार कार्ड होता है वैसे हमारे बिजनेस का उद्योग आधार होता है। तो इसमें जो एक ही डॉक्यूमेंट होता है, इसके लिए आपको अपने पूरे बिजनेस के सारे डॉक्यूमेंट लेके नहीं जाने होते हैं। तो हम देखेंगे, आप सबसे पहले इस वेबसाइट पर आ जाएंगे उद्योग आधार के लिए बनवाने के लिए। उसके बाद आप इस वेबसाइट पर आएंगे तो इस तरीके से होम पेज पर आपको यहाँ पर दिखेगा रजिस्टर हेयर के लिए, यहाँ पर आप इस पर क्लिक कर देंगे इस तरीके से। देखिए इस पर मैं खोल देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए आपको अपना आधार कार्ड, यहाँ पर आधार कार्ड और पैन कार्ड से बनवाना होता है। तो यहाँ पर अपना आप आधार संख्या डाल देंगे और अपना यहाँ पर जो आपके आधार कार्ड में नाम है वह डाल देंगे और यहाँ पर वैलिडेट कर देंगे। वैलिडेट करने के बाद आपके आधार कार्ड में जिस नंबर, जो आपका नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपना पैन वेरिफिकेशन में यहाँ पर प्रोप्राइटरी सेलेक्ट करना है। यदि आपका एकल स्वामित्व है, यदि आपका और कोई यहाँ पर पार्टनरशिप या जो भी कैटेगरी है तो यहाँ पर उसे भी आप चुन सकते हैं। जैसे मेरा यहाँ पर प्रोप्राइटरी है तो मैं इसे चुन लूँगा। अब आपको यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर डालना है और पैन वेरिफिकेशन कंप्लीट करना होगा। देखिए यहाँ पर मेरा पैन कार्ड का जो डिटेल था और आधार कार्ड की डिटेल पूरा वेरीफाई हो गया है। अब मैं इसे कंटिन्यू कर दूँगा। देखिए अब कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पर देखिए मेरा यहाँ पर पैन कार्ड के, आपके पैन कार्ड के थ्रू यहाँ पर पूरी डिटेल आ जाती है कि आपने पहले आईटीआर फाइल किया है या नहीं किया है। तो मेरा यहाँ पर नो आ गया अपने आप। अब देखिए आपके पास जीएसटी है तो यस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। छोटा बिजनेस है तो नो ही रहेगा यहाँ। अब देखिए यहाँ पर udyam registration में आपका यहाँ पर नाम ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा आपके आधार कार्ड से। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आप यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद आप यहाँ पर नीचे स्लाइड करेंगे तो देखिए यहाँ पर जो शो कर रहा है ये परसेंटाइल, यहाँ पर जो कैटेगरी के हिसाब से होता है, जैसे एससी जनरल, यहाँ पर जो शेयर के हिसाब से जो दिया गया है, इससे आपको कोई भी पार्टनरशिप और जो इसके जो परसेंटेज होते हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं। इससे आपको कोई मतलब नहीं है, इसे आप इग्नोर कर दीजिएगा। अब इसे हम नीचे बढ़ाते हैं तो देखिएगा यहाँ पर आपको कैटेगरी चुननी पड़ेगी। मैं जैसे मेरा यहाँ पर जनरल था, मैंने जनरल कर दिया। अब आपको जेंडर चुनना पड़ेगा और यहाँ पर यदि आप दिव्यांग हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। अब देखिए यहाँ पर उद्यम का नाम यानी कि आपकी जो शॉप है उसका नाम लिखेंगे और नीचे भी सेम वही नाम रहेगा यूनिट में।
उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए लोकेशन में जो आपका यहाँ पर है, जो आप इसे ऐड यूनिट करेंगे, जैसे मैं अभी दिखा देता हूँ ऊपर स्लाइड करके। जैसे मैंने यहाँ पर CSC डाला और ऐड यूनिट किया है, तो अब देखिए यहाँ पर सेलेक्ट करने का CSC ऊपर जो आ गया, जो आप लिखेंगे वही आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपने जो शॉप है उसका पूरा एड्रेस डालना है, यहाँ पर गांव, ब्लॉक पूरा भरना है, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट भरना है और ऐड यूनिट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप देखिए यहाँ पर तेरह नंबर पर आएंगे, आपको जो कार्यालय का पता है यहाँ पर भी आपको सेम एड्रेस ही डाल देना है, जो आपके शॉप का एड्रेस है वही यहाँ पर भी डाल देंगे सेम पूरा। और उसके बाद नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर देखिए चौदह नंबर कॉलम में आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपने पहले से registration किया है तो यहाँ पर इसे चुनेंगे, यदि नहीं किया है तो यह नहीं ही रहने देंगे। अब देखिए स्टेटस ऑफ इंटरप्राइजेज में आपको यहाँ पर जो आपकी तारीख डालनी है कि आपका बिजनेस कब से चल रहा है या अभी नहीं चला है तो आप कब से उसे स्टार्ट करने वाले हैं। अब देखिए ये बी नंबर सेक्शन में आपको बताया जा रहा है कि आपका यदि बिजनेस रनिंग में है तो आप यस करेंगे, यदि नहीं है तो नो करेंगे, यदि नो करेंगे तो ये डेट नहीं भरनी पड़ेगी, यदि यस करेंगे तो आपको डेट भरनी पड़ेगी आपने कब से अपना बिजनेस स्टार्ट किया है। तो दोनों डेट सेम ही रहेंगी। उसके बाद आपको अपनी बैंक की डिटेल भरनी पड़ेगी पूरी। उसके बाद सत्रह नंबर में देखिए आपको यहाँ पर जो मेजर एक्टिविटी होती है तो यहाँ पर आपका बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग में आ रहा है या सर्विस में आ रहा है, ये अपने अनुसार आप सुनेंगे। जैसे यदि आप कोई मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो मैन्युफैक्चरिंग में रहेगा, मेरा यहाँ पर सर्विस में रहता है तो मैं सर्विस करूँगा। और यहाँ पर जो एन आई सी कोड होते हैं इन्हें आपको बहुत ध्यान से भरना होता है, मैं अभी बताऊँगा इन्हें किस तरीके से करना है। देखिए मैं यहाँ पर सर्विस कर देता हूँ, ऊपर भी सर्विस कर देता हूँ। अब देखिए सर्विस करेंगे तो यहाँ पर आपको सत्रह नंबर में एक और यहाँ पर कॉलम दिखेगा जो कि ट्रेडिंग है और नॉन ट्रेडिंग है। तो अब हम देखेंगे यहाँ पर मेरा जो ट्रेडिंग है तो मैं ट्रेडिंग कर दूंगा। और एन आई सी कोड में आप नीचे यहाँ पर इनसे सेलेक्ट कर सकते हैं इस तरीके से। जैसे देखिए मैं यहाँ पर कर देता हूँ नीचे स्लाइड करके, यहाँ पर मैं इंश्योरेंस वाला जो है मेरा इंश्योरेंस है तो मेरा इंश्योरेंस कर देता हूँ। यहाँ पर लाइफ इंश्योरेंस का मेरा है काम। और यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर जो कोड के अनुसार भी कर सकते हैं। यहाँ पर यदि आपको अपने बिजनेस का एन आई सी कोड नहीं पता है तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, अपना बिजनेस का नाम डाल के एन आई सी कोड आपका निकल आएगा। जैसे मैं यहाँ पर जो इस तरीके से सेलेक्ट कर देता हूँ लाइफ इंश्योरेंस और यहाँ पर लाइफ इंश्योरेंस। आप यहाँ पर जहाँ पर मैंने सिक्सटी फाइव लिखा है यहाँ पर आप लाइफ इंश्योरेंस लिखेंगे तो भी आपका यहाँ पर बिजनेस शो कर देगा। जैसे अगर आपका साइबर कैफ़े है तो आप साइबर कैफ़े लिख देंगे तो आ जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर ऐड यूनिट कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर कितने लोग आपके शॉप पे काम कर रहे हैं, वहाँ पर आप लिखेंगे कितने पुरुष कितने महिला हैं और अदर जो भी है आपका बाकी जीरो कर देंगे। और उसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए जो ये मेन चीज़ है, यहाँ पर जो ए नंबर है बीस का, यहाँ पर जो आपने पिछले साल यदि कोई I T R file किया था वो यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा कितना रुपए था, यदि नहीं था तो जीरो कर देंगे। और बी नंबर में आपने कितना इन्वेस्टमेंट किया है वह भरेंगे और यहाँ पर टोटल टर्नओवर जो भी आपका है वो भर देंगे। इसे आप नहीं दिखाना चाहते हैं तो जीरो भी कर सकते हैं और यदि शो करना चाह डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। अब देखिए आप यहाँ पर जी ई एम पोर्टल है वहाँ पर रजिस्टर करना चाहते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। और T R E D S portal पर यदि करना चाहते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो ही रहने देंगे। अब देखिए यहाँ पर जो चौबीस नंबर जो कॉलम है यहाँ पर जो सेलेक्ट करेंगे, जब आप अपना ज़िला चुन लेंगे तो यहाँ पर आपका ज़िला का नाम आ जाएगा। सबमिट करेंगे तो यहाँ पर आपको ओटीपी जाएगा फाइनल सबमिट के बाद और आप इसे फाइनल सबमिट कर देंगे। देखिए फाइनल सबमिट होने के बाद इस तरीके से आपको यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। इस रजिस्ट्रेशन नंबर से ही आप अपना उद्योग आधार का जो एप्लीकेशन जो सर्टिफिकेट होता है वो डाउनलोड करेंगे। तो इसे आपको बहुत अच्छे से सेव करके रखना होगा। मैंने इसे कॉपी कर लिया है और अब होम पर चलते हैं और फिर आपको दिखाते हैं कि इसे किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है। और ये सर्टिफिकेट मात्र आपके रजिस्ट्रेशन के पाँच मिनट में ही जनरेट हो जाता है, इसमें कोई भी समय नहीं लगता है और तुरंत आपका ये एक्टिवेट कर दिया जाता है। तो अभी हम देखेंगे, हमने इसे सेव कर लिया। रजिस्ट्रेशन नंबर आप संभाल के रखेंगे क्योंकि यह बहुत ही ज़रूरी है। अब देखिए आप फिर से होम पेज पे आएंगे, प्रिंट वेरीफाई वाले सेक्शन में आएंगे और यहाँ पर वही रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है, मोबाइल नंबर डाल के ईमेल आईडी या मोबाइल पर ओटीपी वेरीफाई करना होगा। देखिए जैसे ही ओटीपी वेरीफाई करेंगे तो इस तरीके से आपका सर्टिफिकेट तुरंत ही जनरेट हो जाएगा और यह यहाँ पर आपका पूरा कंप्लीट आपका जो उद्योग आधार का सर्टिफिकेट मिल जाता है। देखिए यही होता है उद्योग सर्टिफिकेट उद्योग आधार का। तो अब आपको कहीं पर भी लोन लेना है या जहाँ पर भी आपको अपने बिजनेस के लिए उद्योग आधार की मांग की गई है, वहाँ पर आप ये सर्टिफिकेट प्रिंट आउट करके उन्हें दे सकते हैं और बता सकते हैं और वो आपका डिटेल यहाँ पर वेरीफाई करके आपको जो भी बेनिफिट लेना है इसके थ्रू आपको मिल जाएगा। तो इसी तरीके से आप भी अपना उद्योग आधार का registration करेंगे और बनाएंगे। और यहाँ पर जो भी बेनिफिट होते हैं गवर्नमेंट के थ्रू भी बहुत सारे बेनिफिट होते हैं और इसमें ये बेनिफिट सबसे अच्छा होता है कि आपका यहाँ पर जो भी बिजनेस है वो गवर्नमेंट के नज़र में आ जाता है कि यह बिजनेस भी यहाँ पर चल रहा है। तो इससे आगे कोई भी जो भी बेनिफिट गवर्नमेंट देने वाली होती है स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू या सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू, तो आपके बिजनेस को वहाँ, वहाँ पर वरीयता दी जाती है। तो यहाँ पर यदि आप कोई छोटा भी बिजनेस कर रहे हैं तो आप अपना उद्योग आधार ज़रूर ही बनवाएं, क्योंकि इससे बहुत ही बढ़िया लाभ मिलते रहते हैं। और यदि आपको आगे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। और अभी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है उद्योग आधार में करेक्शन कैसे किया जाता है, यदि आपसे कोई भी भूल हो गई है तो उस वीडियो में आप देखेंगे किस तरीके से करेक्शन किया जाता है। और यदि आपका बिजनेस आपने बंद कर दिया है तो आपको अगर अपना उद्योग आधार कैंसिल कराना है तो एक नेक्स्ट वीडियो भी आने वाली है, उसमें आप देखेंगे कि आपको अपना उद्योग आधार registration कैंसिल किस तरीके से करना है। तो इस वीडियो में इतना रहेगा। अगर यदि आपको वीडियो से कोई प्रॉब्लम कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हम उसका जल्द से जल्द सॉल्यूशन निकालेंगे। और यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।